नमस्कार, स्वागत है आपका Swaad Anusaar पे। मैं हूं आपकी शेफ, आपकी होस्ट सीमा। आप सबको नवे साल की हार्दिक शुभकामनाएं। और इस अवसर पे हम बनाते हैं एक क्विक पार्टी रेसिपी जिसका नाम है Chicken Popcorn. तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है। सबसे पहले हम लेते हैं Boneless Chicken. ये है करीबन 300 ग्राम्स और इसमें हम लेंगे ब्रेस्ट पीस और उसे हम एकदम छोटे बाइट साइज पीसेस में काटेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून सॉल्ट, लाल मिर्ची पाउडर, garlic powder 1 teaspoon, आधी चम्मच काली मिर्ची पाउडर, 1 टीस्पून Cornflour और फिर हम डालेंगे Celery. इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको Celery नहीं भी डालनी है तो ठीक है, Celery ऑप्शनल है। और इसे अच्छे से मैरिनेट करके हम इसे करीबन आधे घंटे तक रखेंगे। और अगर इसमें आपको थोड़ा इंडियन ट्विस्ट देना है तो आप 1 टीस्पून अदरक लहसुन भी डाल सकते हैं। यहाँ हमने अपना कोटिंग स्टेशन तैयार किया है। ये 1 कटोरी ओट्स हैं, 1 कटोरी मैदा है और 2 अंडे हैं। इसमें हमने 3 टेबलस्पून मैदा डाल दिया है और इसमें हम डालेंगे 3 टेबलस्पून ही ओट्स। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम डालेंगे हल्का सा नमक, थोड़ी लाल मिर्ची, थोड़ी सी काली मिर्ची। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसमें डालेंगे लास्ट में थोड़ी सी Celery. अब हम लेंगे अपना मैरिनेटेड चिकन। इसे मैदे में थोड़ा रोल करेंगे, फिर इसको हम अंडे में डालेंगे, उसमें से उठाएंगे और इसे इसमें रोल कर देंगे जो ओट्स और मैदा है।
इसी तरह जितना भी मैरिनेटेड चिकन है उसे हम ऐसे ही कोट करके तैयार कर लेंगे। इसे मैं मैदा और ओट्स में कोट कर रही हूँ ताकि ये Chicken Popcorn अच्छा क्रिस्पी और क्रंची बने। मैंने तेल गरम करने के लिए रखा था, वो अच्छा गरम हो गया है। अब हम Chicken Popcorn को फ्राई करेंगे। अब हम इसे धीमी आंच पे थोड़ा फ्राई करेंगे ताकि चिकन अच्छे से अंदर से पक जाए और जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं होता तब तक हम नहीं निकालेंगे। अब हमारे Chicken Popcorn एकदम तैयार है। इसका कलर अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है और अब हम इसे निकाल लेंगे। ये रहा हमारा क्रंची क्रिस्पी Chicken Popcorn एकदम तैयार। बहुत ही स्वादिष्ट है, ज़रूर बनाइएगा और हमें लिखिए आपकी रेसिपी कैसे बनी। और आप सबको फिर से नवे साल की बहुत शुभकामनाएं।